N T A U G C NET यानी Nimi G Net app, complete study notes, live mock test for paper first and second, old year question paper 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक for paper first and second. Download it on Google Play Store, link given in video description box.
Subscribe कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net पर। हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi ji net पर। दोस्तों आज हम Mathematical Reasoning के अंदर डायरेक्शन एंड Distance के क्वेश्चन करने वाले हैं और इसकी कुछ ट्रिक्स देखने वाले हैं कि किस तरह से हम इन क्वेश्चन को बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। और इसमें से दोस्तों लगभग हर बार क्वेश्चन आने की संभावना रहती है और काफ़ी क्वेश्चन आज तक Ugc Net paper first में आए हैं। तो ये टॉपिक करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।
चलिए दोस्तों अब हम क्वेश्चन करने की कोशिश करते हैं और क्वेश्चन करने से पहले हमें कुछ ट्रिक्स के बारे में पता होना चाहिए, बेसिक बातें पता होना चाहिए। देखिए जब हम डायरेक्शन और Distance के क्वेश्चन करते हैं तो सबसे पहले हमें डायरेक्शन के बारे में पता होना चाहिए कि ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ कौन सी है। कई दोस्त इसमें भी कंफ्यूज हो जाते हैं, तो सबसे पहले हम इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए ईस्ट होते हैं जो पूर्व की दिशा होती है उसे हम कहते हैं ईस्ट, वेस्ट जो होती है वो जो पश्चिम की दिशा होती है जहाँ पे सूरज छिपता है वो वो कहते हैं, और जो उत्तर की दिशा होती है उसे हम नॉर्थ कहते हैं, और दक्षिण की जो होती है उसे हम साउथ कहते हैं। तो इस तरीके से सबसे पहले बेसिक चीज़ ये हमें पता होना चाहिए। और इसके अंदर एक चीज़ आप ध्यान में रखना दोस्तों कि थोड़ी सी बेसिक चीज़ समझने वाली है, वैसे तो हर कोई अपने हिसाब से क्वेश्चन करता है कि जब भी आप क्वेश्चन करो तो इस तरह से आप बनाने की कोशिश करना अपनी figure, east west north south इस तरीके से, ठीक है। यानी कि आपका जो चेहरा है वो इसकी तरफ होना चाहिए, नॉर्थ की तरफ होना चाहिए, और जो आपका दायां जो हाथ है वो होना चाहिए ईस्ट की तरफ, और बायां जो हाथ है वो होना चाहिए वेस्ट, वेस्ट की तरफ होना चाहिए। इसकी भी मैं फिगर आपको बना के दिखाऊंगा, एक मिनट रुकिए। देखिए जैसे हम बनाते हैं कि एक ये कोई लड़का है यहाँ पे है और इसका ये इस तरीके से यहाँ पे खड़ा हुआ है यहाँ पे, यानी कि इसका जो राइट हैंड है वो ईस्ट की तरफ है और जो इसका लेफ्ट हैंड है वो वेस्ट की तरफ है, और इसका जो चेहरा है वो नॉर्थ की तरफ है। इस तरीके से आपको ये बनानी है, ठीक है। और आगे हम देखते हैं कि इसके अलावा भी जो डायरेक्शन होती है वो क्या होती है।
अब एक चीज़ और हो, अब कुछ डायरेक्शन और होती है इनके अंदर, बीच में जो डायरेक्शन होती है, देखिए जैसे ये वेस्ट और नॉर्थ के बीच में जो डायरेक्शन होती है उसे हम नॉर्थ वेस्ट कहते हैं, और वेस्ट और साउथ के बीच में होती है उसे हम साउथ वेस्ट कहते हैं। ये चीज़ें भी आपको पता होना चाहिए दोस्तों, क्योंकि इनका भी हमारे क्वेश्चन पेपर में यूज हो सकता है। और हमें दाएं और बाएं किस तरीके से मुड़ना है क्वेश्चन के अंदर आएगा वो भी हम देखेंगे। सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ कौन सी है और हमें किस तरह किस तरफ मूव करके खड़ा होना है ताकि हम अच्छे से क्वेश्चन कर सकें। और इसके अंदर और चीज़ें देखते हैं, जैसे हम ये भी आप फिगर देख सकते हो, इसमें भी आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी सारी की सारी डायरेक्शन। और, और इसके अंदर देखते हैं जैसे कि देखिए इसके अंदर क्या होता है, अपने आप को हमेशा उत्तर की तरफ करके देखिए, ये चीज़ मैंने आपको बता दी थी। और जिस तरीके से देखिए इसके अंदर क्या कहा जाएगा, हमें क्वेश्चन के अंदर ये कहा जाएगा कि हमें दाएं मुड़ना है बाएं मुड़ना है। जब वो दाएं मुड़ने की बात करें तो हमें दोस्तों जो क्लॉक हमारी चलती, घड़ी जिस तरीके से चलती है उस तरह से हमें मुड़ना है। जब दाएं दाएं कहें तो वो ये सारी की सारी चीज़ें जब हम क्वेश्चन करेंगे तो उसमें आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। और एक जो चीज़ है दोस्तों इसके अंदर जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, जो हर बार क्वेश्चन पेपर में पूछी जाती है, उसी के बेस पे क्वेश्चन आते हैं, वो है दोस्तों पाइथागोरस प्रमेय हमारा जो फॉर्मूला है वो लागू होता है। ये जो फॉर्मूला है दोस्तों ये हमने टेंथ क्लास के अंदर किया हुआ है। जैसे कि हमें एक त्रिभुज दे, दे दिया जाता है, जैसे कि इसके अंदर हमें एक सिचुएशन बन जाती है और वो सिचुएशन एक त्रिभुज के आकार की होती है, ट्रायंगल के आकार की बन जाती है सिचुएशन। तो उसके अंदर हमें ये पता करना होता है कि यहाँ से लेके यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी है, तो उस टाइम हमारा पाइथागोरस प्रमेय फॉर्मूला लागू होता है। और इस फॉर्मूले के अनुसार क्या होता है दोस्तों, जो कर्ण जो होता है, कर्ण यानी कि डायगोनल जो होता है हमारा, ये जो होता है ये इक्वल टू किसके होता है, लंब प्लस आधार। लंब मीन्स जो ये हाइट है इसका स्केयर प्लस में आधार यानी कि बेस है इसका। तो इस बेस पे हम क्वेश्चन निकालते हैं। और यहाँ पे आप अगर इंग्लिश में देखना चाहे तो यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए जैसे पाइथागोरस प्रमेय होता, इसका फॉर्मूला क्या होता है, A square plus B square. A ये हो गया और बी ये हो गया, इसका ए का स्केयर प्लस बी का स्केयर इक्वल टू किसके होता है, सी का स्केयर, यानी कि जो हमारा डायगोनल है, कर्ण जो है उसके स्केयर के इक्वल टू होता है। और हमें जैसे इसके अंदर ए निकालना है, मान के चलिए हमें ये निकालना है, तो ये किसके इक्वल टू होगा, यहाँ पे ये जो बी है दोस्तों यहाँ के माइनस हो जाएगा, बी का स्केयर यहाँ पे माइनस हो जाएगा। और हमें सिंगल ए निकालना है तो इसका अंडर रूट होगा।
इसका जो स्क्वायर रूट है वो हमें तोड़ना पड़ेगा। तो इस तरीके से हम निकाल सकते हैं और इसी तरीके से बी निकाल सकते हैं और सी निकाल सकते हैं। और ये ज़्यादा अच्छे से आपको जब हम क्वेश्चन करने वाले हैं अभी उसमें आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए और इसके अंदर यही सारी चीज़ें ये मैं आपको अभी बताने वाला हूँ क्या है, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं वैसे हिंदी में पढ़ना चाहे तो। अब हम क्वेश्चन करके देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन से आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। अब देखिए इसने कहा है कि संध्या अपने घर से शुरू होकर पूर्व दिशा में चार किलोमीटर जाती है। एक मिनट दोस्तों, यहाँ पे इसका जो साइज़ है हम वो छोटा कर लेते हैं। देखिए इसमें कहा है कि संध्या जो है वो अपने घर से शुरू होकर पूर्व दिशा में चार किलोमीटर जाती है। अब सबसे पहले हमें क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले हमें जो ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ जो है वो डायरेक्शन हमें डिफाइन करनी है। तो हम कर लेते हैं, जैसे ये हमने कर लिया ईस्ट, ये कर लिया वेस्ट और ये कर लिया नॉर्थ, ये कर लिया हमने साउथ, जिस तरह से मैंने आपको बताया था। अब देखिए संध्या अपने घर से पूर्व की ओर चलती है चार किलोमीटर। अब देखिए यह ये इस तरफ जाएगी, ठीक है, तो इस तरफ जाएगी तो जिस तरफ हमें जाना है उस तरफ हम जाएंगे और हमारा जो दायां और बायां है वो हाथ देखेंगे कहाँ होगा। देखिए हमारा चेहरा इस तरफ है, हम इस तरफ देखते हुए जा रहे हैं, इस तरफ देखते हुए जा रहे हैं, तो हमारा दायां और बायां हाथ कहाँ होगा दोस्तों वो बताइए। हमारा जो दायां हाथ होगा वो इस तरफ होगा और बायां हाथ होगा वो हमारा इस तरफ होगा, यानी कि राइट हैंड यहाँ पे होगा और लेफ्ट हैंड हमारा यहाँ पे होगा। तो ये चीज़ हमें ध्यान में रखना ज़रूरी है, यानी कि ये थोड़ा समझना ज़रूरी है। जिस तरफ हम देख के चल रहे हैं उसके राइट साइड में हमारा होता है दायां हाथ और जो बायां होता है वो हमारा लेफ्ट साइड में होता है। अब देखिए, अब इसके अनुसार देखते हैं कि किस तरह से हमारा क्वेश्चन होगा। देखिए इसने कहा है कि इसने कहा है कि संध्या अपने घर से शुरू होकर पूर्व दिशा में चार किलोमीटर जाती है। तो हम मान लेते हैं ये यहाँ तक चार किलोमीटर हो गया, ये हो गया चार किलोमीटर तक यहाँ तक वो जाती है। फिर वह दाईं ओर मुड़ जाती है। अब देखिए, अब ये बात आती है दाईं ओर मुड़ जाती है। दाईं ओर मुड़ने का मतलब इस तरफ मुड़ना है या इस तरफ मुड़ना है, ये हमें ध्यान में रखना है। और ये चीज़ मैंने अभी भी बताई आपको कि हमारा इस तरफ मुंह है, इस तरफ देखते हुए हम जा रहे हैं, तो हमारा जो दायां जो होगा दोस्तों वो इस तरफ होगा। तो यहाँ पे हम कितने तरह कितना किलोमीटर मुड़ते हैं, तीन किलोमीटर मुड़ते हैं। यहाँ पे हम तीन किलोमीटर चल लिए, यहाँ पे हमें तीन किलोमीटर चले। अब हमें बताना है उसके घर तक पहुंचने के लिए सबसे कम दूरी कौन सी है। अब देखिए वो उसका घर कहाँ था, घर यहाँ पे था संध्या का। अब उसे घर में पहुंचना है, दोबारा घर में जाना है, तो उसकी सबसे कम दूरी कौन सी होगी।
सबसे कम दूरी तो दोस्तों ये यहाँ से लेके यहाँ तक हमारी ये दूरी होगी। तो ये दूरी हमें निकालनी है और यहाँ पे हमारा क्या क्या लगेगा दोस्तों, यहाँ पे हमारा पाइथागोरस प्रमेय का जो फॉर्मूला था वो लगेगा। और उसके अनुसार क्या होता है दोस्तों, A square plus B square equal to C square. यहाँ पे ए बी सी कौन सा है दोस्तों, ए जो है हमारा ये चार है, बी हमारा ये तीन है और सी जो है हमारा ये है दोस्तों डायगोनल, ये हमें निकालना है। अब देखते हैं कि ये क्वेश्चन किस तरह से निकलेगा। चलिए मैं इरेज कर देता हूँ ताकि अच्छे से समझ में आ जाए। अब देखिए ये क्वेश्चन कैसे निकलेगा। ये क्वेश्चन निकलेगा हमारा, हम चार का स्क्वायर कर देते हैं, तीन का स्क्वायर कर देते हैं और यहाँ पे सी का स्क्वायर, यानी कि जो ये डिस्टेंस हमें निकालनी है ये आ जाएगी। अब इन दोनों का स्क्वायर करते हैं, चार चौके सोलह, तीन तिया नौ, ये आ जाएगा सी का स्क्वायर। सोलह और नौ कितना हो गया दोस्तों, ये हो गया हमारे पास पच्चीस। पच्चीस अब कहाँ पे लिखे हम, यहाँ पे लिख देते हैं पच्चीस इक्वल टू सी का स्क्वायर हमारे पास ये आ गया। अब यहाँ से हमारे पास सी स्क्वायर क्या आया दोस्तों, सी स्क्वायर जो आया है हमारे पास पच्चीस आया है। और अगर हमें ओनली सी निकालना है तो सी निकालने के लिए क्या होगा दोस्तों, पच्चीस जो है इसका अंडर रूट होगा। अंडर रूट करने पे सी क्या आ जाएगा, पाँच आ जाएगा दोस्तों। तो संध्या जहाँ पे अभी वो खड़ी है और उसके घर की जो दूरी है वो क्या होगी दोस्तों, पाँच किलोमीटर हो जाएगी। तो इस तरह से ये क्वेश्चन आप बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। और अगर आपको किसी भी तरह की कोई कन्फ्यूज़न है, कोई बात समझ में नहीं आई है तो वो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स के ज़रिए, या आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर मैं आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दे दूँगा। और अब हम देखते हैं दोस्तों, अब हम अगला क्वेश्चन करके देखते हैं जिससे आपको और भी अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। अब ये देखिए, इसने कहा है कि मोहन ने अपने घर से शुरुआत की और पूर्व दिशा में चलना शुरू किया। अब इसके अंदर भी वही बातें करते हैं हम। इसके अंदर ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ लिख लेते हैं। ये हो गया ईस्ट, ये हो गया वेस्ट, ये हो गया नॉर्थ और ये हो गया साउथ। अब इसके अंदर देखिए दोस्तों, मोहन ने अपने घर से शुरुआत की और पूर्व दिशा की ओर चलना शुरू कर दिया, यानी कि इस तरफ उसने आना शुरू कर दिया। पाँच किलोमीटर की दूरी तय करने के बाद अब उसने, हम मान लेते हैं यहाँ तक उसने पाँच किलोमीटर दूरी तय कर ली। वह दाईं ओर मुड़ा। अब दाईं ओर मुड़ा मतलब इस तरफ मुड़ा, ये हमें देखना है दाईं कौन सा बाईं कौन सा, ये मैंने आपको ऑलरेडी बताया है। दाईं ओर मुड़ा और वो तीन तीन किलोमीटर चला। अब दाईं ओर मुड़ा और तीन किलोमीटर चला, और पहले कितना चला था, पाँच किलोमीटर। अब आगे देखते हैं, वह फिर दाईं ओर मुड़ा। अब देखिए यहाँ पे हमें ध्यान में रखने वाली है कि अब इसका चेहरा किस तरफ है, इस तरफ चेहरा है इसका। वह फिर दाईं ओर मुड़ा। अब देखिए यहाँ पे उसका दायां बायां कौन सा होगा, यानी कि राइट और लेफ्ट कौन सा होगा। यहाँ पे इसका दायां यानी कि जो राइट है वो ये साइड होगी दोस्तों, इस तरफ की जो साइड है वो होगी इसकी राइट साइड। फिर क्या है कि ये पाँच किलोमीटर चला, यानी कि इस तरफ मुड़ के ये पाँच किलोमीटर दोबारा फिर चला। अब देखिए इसके बाद उसने दाहिनी ओर दोबारा फिर दायां कह रहा है दोस्तों, तो दायां अब कौन सा होगा। अब देखिए अब इसका चेहरा इस तरफ है, यानी कि ये इस इस तरह से चल रहा है। अब इसका दायां कौन सा होगा दोस्तों, अब इसका दायां इस तरफ होगा। और मैंने आपको पहले भी बताया था कि दायां बायां जो राइट जो होता है, दायां जो होता है, उसको हम क्लॉकवाइज यानी कि जिस तरह से हमारी घड़ी चलती है उस साइड में हम मुड़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये दाईं तरफ मुड़ा और साठ डिग्री सॉरी तीस डिग्री यानी कि तीस डिग्री ये मान लेते इस तरीके से ये तीस डिग्री मुड़ा और छः किलोमीटर की दूरी तय की। अब ये मान लेते ये छः किलोमीटर चला, यहाँ पे इस तरीके से तीस डिग्री मुड़ के ये कितना चला, छः किलोमीटर चला। वह किस दिशा में है और वह अपने घर से कितनी दूरी पर है, ये हमें बताना है दोस्तों। यहाँ पे दो क्वेश्चन है, पहला वह किस दिशा दिशा में है और वह अपने घर से कितनी दूरी पे है। अब देखिए यहाँ पे हमें क्या मिल गया, एक चीज़ देखिए, ये हमें क्या मिल गया, एक डायगोनल मिल गया जिस पे हमारा पाइथागोरस प्रमेय फॉर्मूला लागू होगा। अब इसमें हम देखते हैं हमारे पास क्या क्या है। अब देखिए ये जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस इन्होंने बता दी छः किलोमीटर है, और ये जो डिस्टेंस है दोस्तों, ये जो डिस्टेंस है ये ये हमारे तीन किलोमीटर, ये देखिए यहाँ से हमारी आ गई, यानी कि मैं इसको यहाँ पे लिख देता हूँ, एक मिनट रुकिए, ये इरेज कर देता हूँ एक बार और यहाँ पे लिखता हूँ मैं। यहाँ पे देखिए ये हमारा इस तरीके से ग्राफ बन गया। यहाँ पे ये छः किलोमीटर आ गया और ये हमारा तीन किलोमीटर, क्योंकि ये देखिए ये जो तीन किलोमीटर है ये इक्वल टू इसके होगा, ये छः और तीन आ गया। अब हमें जो डिस्टेंस निकालनी है दोस्तों, वो डिस्टेंस हमें, ये डिस्टेंस हमें निकालनी है। और ये डिस्टेंस हमारी कैसे निकलेगी, ये उसी तरीके से निकलेगी जो मैंने पाइथागोरस प्रमेय में बताया था। इसमें ये कर्ण है दोस्तों हमारा, ये ऊंचाई है, हाइट है, और ये हमारा आधार है, ठीक है। तो ये यानी कि हमारा बेस है। तो इस बेस पे जो हमारा पाइथागोरस प्रमेय फॉर्मूला लगेगा वो आप लगा के निकाल के दिखाना मेरे को और बताना क्या इसका आंसर आएगा। ये बिल्कुल आसान है दोस्तों, बिल्कुल आसान है। अब इसमें फॉर्मूला लगाना बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन आ जाएगा।
और जो जो दोस्त इसका आंसर निकाले वो कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बताना हमें। और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।